नमस्कार शीत कालीन का अंतिम सप्ता आज सुबा लोकसभा के सदन के नेता और राष्ट के वित्मंत्री प्रणब मुखर जी साहब ने माने इडवाने जी को सुष्मा जी को और अरुन जी को प्रस्णकाल के बाद बैठक में बुलाया था चर्चा का विशे था कि कल लोकसभा की बीएसी में ये निर्ने हुआ था कि लोकपाल विधेक आज इंट्रड्यूस हो जाएगा और 27, 28, 29 को हाउस को एक्स्टेंड करेंगे ऐसा निर्ने हुआ था पर साम को प्रणब बाबु ने अडवानी जी को फोन करके बताया कि इस पर काफी लोगों ने कुछ आसुविधाय हैं जिसके कारण हम उस पर पुनर विचार करने के लिए सोच रहे हैं और साइद अब सदन 22, 23 को लोगपाल का विधेख पास करेगा पर आज सुभा उन्होंने कहा कि चूकि कल सरकार की कैबिनिट ने बिल तो पास कर दिया कि तो चूकि ये मनी बिल है इस पर रास्टपती के हस्ताक्षर होने जरूरी है और रास्टपती के हस्ताक्षर हुए बगाएर ये सरकुलेट नहीं हो सकता प्रिंट नहीं हो सकता तो वो सारी विवस्था के लिए और महा महीम रास्टपती जी दिल्ली से बाहर है और कल ग्यारा साड़े ग्यारा बज़े लोटेंगी उसके बाद ही दसकत हो सकेगा और साम साड़े साथ बज़े आठ बज़े तक ये संभावना है कि ये हम सांसदों को सरकुलेट करने के लिए अपने डी ब्रांच को दे सकें तो डी ब्रांच को पहुँचेगा वो रात को किसी के पास साड़े आठ नौ बज़े पहुँचेगा और कल उसका इंट्रोड़क्शन सदन में होगा कल सुबा होगा कल सुबा इंट्रोड़क्शन होगा आज सर्कुलेट होगा कल इंट्रोड़क्शन होगा कल इंट्रोड़क्शन होने पहला जो 2010 अगस्त को उन्होंने 4 अगस्त को साथ पहला बिल इंट्रड्यूस किया था उसको विड्रॉ करेंगे और एक निया बिल इंट्रड्यूस करेंगे और वो इंट्रडक्शन होने के बाद ही इस पर कोई चर्चा के बारे सोचा जा सकता है नहीं ऐसा है कि स्टैंडिंग कमेटी में जो सुझाव आए हैं जो प्रस्ताव आए हैं या जो स्टैंडिंग कमेटी ने कुछ लिख कर भेजा है कुछ लोगों ने अपनी डिसेंट नोट के माध्यम से बताया है और कुछ आल पार्टी मीटिंग में जो निरने हुए चीजों को मद्दे नजर रखकर जो प्रारूप बन रहा है उनके पास उनको लग रहा है कि इतनी संसोधन है उसमें तो संसोधन देने की बज़ाए एक नया बिल का रूप ही ले लें तो वो करना चाहते हैं और वो फिर बिल डिस्कुशन के लिए आएगा तो उनका कहना था कि आप लोग क्या चाहते हैं तो हमने हमारी पार्टी हमारे नेता जो गए थे उन्होंने कहा कि हम जहां तक डेट शिडूल कैलेंडर जो भी निरने करना है वो आपका निरने है आप करिए अगर आप 22 को लेना चाहते ह हैं हम उसके लिए तैयार होंगे पर तैयार तभी होंगे कि जब बिल हमारे हाथ ना आएगा और अगर आप उसके बाद करना चाहते हैं 27-28-29 को तो कल आप BAC में और लेड इन ने ले चुके हैं तो हमने ये बात उन पर छोड़ी है कि कैलेंडर उन्होंने निश्चित करना है हम पक्षिधर हैं कि एक ससक्त लोगपाल जल्दी से जल्दी पास होना चाहिए अभी तो पास होने की बात बाद में आती है पहले तो वो इंट्रिड्यूस होना चाहिए यही आज सवेरे की मीटिंग में हुआ था जिसके लिए बहुत सारे लोगों को पत्रकारों को उच्छुकता थी जानने की यही जानकारी देने में हम पास आया थी